आपके पास redmi 13C है या 13 सीरीज़ का कोई और फ़ोन है तो यहाँ पे बैक बटन शो कैसे कर सकते हैं और उसकी फुल सेटिंग कैसे कर सकते हैं। नेविगेशन बटन भी बोलते हैं इसको, तो आप यहाँ पे स्क्रीन पे टच करके रखेंगे, सेटिंग का ऑप्शन आएगा, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। मोर सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे, नेविगेशन सिस्टम नेविगेशन है, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। आ, आप इस पर क्लिक कर लेंगे बटन्स वाले ऑप्शन पे, तो बैक बटन आपका शो हो जाएगा। अब यहाँ पे बैक बटन को आपको लेफ़्ट साइड में सेट करना है या राइट साइड में, तो मिरर बटन को आप बंद कर देंगे तो लेफ़्ट साइड में आ जाएगा, ऑन कर देंगे तो राइट साइड में, ठीक है। और इसके बाद बटन शॉर्टकट का एक ऑप्शन मिल जाता है, तो इसकी फुल डिटेल की वीडियो आप अलग से देख लेंगे आई बटन में जाके। और एक ऑप्शन मिल जाता है आपको ऑटोमेटिकली डिसेबल navigation बटन का, तो आप इस पर क्लिक कर लेंगे। अब ये वाला ऑप्शन तो वैसे नेवर डिसेबल्ड रहता है, इतनी एप्लीकेशंस जो भी आपके फ़ोन में है वो सब शो हो जाती हैं। मैंने इसको ना, जैसे कि मेरा अमेज़ॉन है तो मैंने इसको ऑलवेज़ डिसेबल कर कर रखा है, ताकि अगर मैं फुल स्क्रीन में या फिर लैंडस्केप में फ़ोन चलाती हूँ ना, तो मेरा ये जो बैक बटन है अपने आप हाइड हो जाए, या फिर ये जो इसका स्टेटस बार है तो ये आपका हाइड हो जाएगा ना, तो नेविगेशन बटन आपका डिसेबल हो जाता है, ताकि गलती से टच होके अचानक से बैक ना हो स्क्रीन। दो बार टैप करेंगे तो उसके बाद ये इनेबल हो जाएगा बटन आपका, मतलब एक्टिव हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने गेमिंग के लिए इसको डिसेबल कर रखा है और अमेज़ॉन वगैरह के लिए। तो आप गेमिंग प्ले करते हैं या फिर कोई मीडिया प्ले करते हैं तो आप इसको इनेबल कर देंगे एप्लीकेशन में जाके। अब जैसे कि जस्ट एग्जांपल मैं आपको करके दिखा देती हूँ कि आप जैसे अमेज़ॉन क्लिक करते हैं या फिर जिस पे आपने इनेबल कर रखा है, तो ये स्क्रीन जब आपकी ओपन रहती है ना, तो देख सकते हैं, तो अभी तो ये एक्टिव होने में थोड़ा सा टाइम लगता है कभी-कभी। तो आप एक बार दबाते हैं तो एक बार बैक नहीं होता है, आपको दो बार दबाना पड़ता है तब ये जाके बैक होता है, ठीक है। और जब आप गेम प्ले कर रहे होते हैं तो उस कंडीशन में दूसरे तरीके से ओपन होता है। तो मैं गेम प्ले कर लेती हूँ एक। तो जब ये गेम प्ले ऑन होगी तो अपने आप ही navigation bar आपका हाइड हो जाएगा। अब इसको लाने के लिए और एक्टिव करने के लिए आप ऐसे स्लाइड करेंगे तो ये आ जाएगा और यहाँ से स्टेटस बार भी आपका हाइड हो गया। अब इसको एक बार बैक करेंगे तो बैक नहीं होगा, इसको आप दो बार बैक करेंगे तो ये बैक होगा, बटन इसके काम करने स्टार्ट कर देंगे। तो इस टाइप से आप फुल सेटिंग कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।